नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। मैं हूं आपके साथ मनु तेवतिया। दस बज चुके हैं और बुलेटिन की शुरुआत बड़ी खबर के साथ। Bhopal में गांधी मेडिकल कॉलेज का माहौल सुधरने का नाम नहीं ले रहा है। जीएमसी में अब चिट्ठी को लेकर बवाल मचा हुआ है। पांच डॉक्टर्स ने federation of all India medical association को आत्महत्या की चेतावनी दी है। पांच रेजिडेंट डॉक्टर्स ने FAIMA को चिट्ठी लिखकर अपनी परेशानी भी बताई है। चिट्ठी में सामूहिक आत्महत्या की धमकी दी गई है। चिट्ठी में लिखा है कि जीएमएम, जीएमसी में जहरीले माहौल में दम घुट रहा है। 24 घंटे हमसे ड्यूटी कराई जा रही है, कोई अवकाश नहीं दे रहे हैं। सीनियर और कंसल्टेंट पर अभद्र व्यवहार करते हैं। अगर दो महीने में स्थिति नहीं सुधरी तो 31 मई को पांचों डॉक्टर सामूहिक आत्महत्या कर लेंगे। तो ये लेटर भी हम आपको दिखा रहे हैं जो लिखा गया है FAIMA को, जिसमें डॉक्टर्स ने सामूहिक आत्महत्या की चेतावनी दी है। जी मीडिया संवाददाता अजय दुबे इस वक्त Bhopal से हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं। अजय, ये पूरा मामला क्या है बताइएगा, और क्यों ऐसा हो रहा है कि डॉक्टर्स को 24 घंटे ड्यूटी करनी पड़ रही है?
देखिए, गांधी मेडिकल कॉलेज में माहौल सुधरने का नाम नहीं ले रहा है, क्योंकि वहां के डॉक्टर्स हैं लगातार परेशान हो रहे हैं। इससे पहले भी बीते एक सालों में medical college में दो छात्रों ने सुसाइड कर लिया था और उस बात का भी उस चिट्ठी में जिक्र किया गया है। FAIMA को medical के जो छात्र हैं उन्होंने जो है पत्र लिखा है। पत्र में हालांकि उन डॉक्टरों का नाम नहीं लिखा हुआ है, लेकिन दो महीने का जिक्र जरूर किया गया। उसमें कहा गया कि अगर दो महीने के दौरान अगर उनकी समस्याएं ठीक नहीं होती हैं, सरकार दुरुस्त नहीं करते, प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव का भी जिक्र किया गया, उनसे आग्रह किया गया और कहा गया है कि अगर मुख्यमंत्री बेहद संवेदनशील हैं, उनसे छात्रों को उम्मीद है कि ये समस्याएं बीते दो महीने में ठीक हो जाएंगी, लेकिन उन्होंने यह भी कहा है कि अगर ठीक नहीं होती हैं तो हम पांचों जो लोग हैं, जो डॉक्टर्स हैं, वो आत्महत्या कर सकते हैं, क्योंकि इससे पहले बाला सरस्वती और एक डॉक्टर आकांक्षा का भी जिक्र किया गया है कि किस तरह से मौत हुई, उसके बाद कागजों में चीजें सुधर गई, लेकिन जमीनी स्तर पर स्थिति अभी बद से बदतर है, क्योंकि चाहे वो नए डॉक्टर्स हो चाहे सीनियर डॉक्टर्स हो, उनको।
ठीक है, जी ठीक है अजय, इस खबर पर जानकारी के लिए आपका शुक्रिया। आप बने रहिएगा हमारे साथ।